लास्ट लेक्चर में हमने तत्वों के धात्विक गुणों के बारे में समझा। हमने ये समझा कि जब हम वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर आते हैं तो धात्विक गुण बढ़ता है, और जबकि हम बाएं से जब दाएं तरफ जाते हैं पीरियोडिक टेबल में तो वहां पर धात्विक गुण कम होता है, घटता है। तो आइए इस पर कुछ क्वेश्चंस को करते हैं। तो पहला प्रश्न देखते हैं कि बोरॉन, एल्यूमिनियम, मैग्नीशियम और पोटेशियम में किसका धात्विक गुण सबसे ज्यादा होगा या कौन सबसे सही क्रम में है। तो सबसे पहले यहां पर हम उदाहरण लेते हैं कि lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine. जब हम पीरियोडिक टेबल में बाएं से दाएं ओर जाते हैं तो हम जानते हैं कि इफेक्टिव न्यूक्लियर चार्ज, नाभिक का जो आवेश है वह बढ़ता है, प्रभावी नाभिक आवेश बढ़ता है, नाभिक आवेश बढ़ता है। इसका मतलब ये है कि यहां पर नंबर ऑफ प्रोटॉन्स इंक्रीज होते हैं, नंबर ऑफ प्रोटॉन्स इंक्रीज होते हैं, जिस कारण इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करने की क्षमता ज्यादा होती है। जबकि हम ये जानते हैं कि धातु यानी धात्विक प्रकृति कहती है कि आपको, आपके धातु को इलेक्ट्रॉन को त्यागने की प्रकृति होनी चाहिए। तो ये बात भी हमें समझ में आता है कि लिथियम जल्दी से अपने इलेक्ट्रॉन को त्याग कर लिथियम प्लस का निर्माण करता है, जबकि फ्लोरीन की बात करें तो फ्लोरीन इलेक्ट्रॉन को ग्रहण करके फ्लोरीन माइनस का निर्माण करता है। तो इलेक्ट्रॉन त्यागने की प्रकृति धात्विक होती है और इलेक्ट्रॉन ग्रहण करने की प्रकृति अधातुओं की होती है। तो यहां पर हम बोल सकते हैं कि जब हम बाएं से दाएं की ओर जाते हैं तो अधातु वो का ज्यादा निर्माण होता है या उनकी प्रकृति अधातुओं की होती है। तो ये बात भी हमने समझ ली। फिर हमने देखा कि बात अगर हम लिथियम और सीजियम की करें तो दोनों ही इलेक्ट्रॉन को त्यागते हैं, दोनों ही इलेक्ट्रॉन को त्यागते हैं, लेकिन लिथियम और सीजियम में आकार का डिफरेंस होता है। यहाँ पर जो सीजियम का आकार है वह बहुत बड़ा होता है, तो इलेक्ट्रॉन से नाभिक की दूरी ज्यादा होती है, इलेक्ट्रॉन से नाभिक की दूरी ज्यादा है। तो दूरी ज्यादा होने के कारण यहाँ पर जो बाह्यतम कोश में इलेक्ट्रॉन होता है वो बहुत जल्दी से आसानी से निकल सकता है। तो बच्चों यहाँ पर ये समझ में आया कि प्रोटॉन जो नाभिक में स्थित होता है वो इलेक्ट्रॉन को अपनी ओर आकर्षित करता है, लेकिन अगर इलेक्ट्रॉन की दूरी नाभिक के प्रोटॉन से ज्यादा होगी तो वहां पर आकर्षण बल कमजोर होता है।
जिस कारण यह इलेक्ट्रॉन बहुत जल्दी से अपने कोश को छोड़कर बाहर चला जाता है और यह बहुत जल्दी सीजियम, सीजियम प्लस का निर्माण करता है। तो हमें समझ में आया कि सीजियम में जो धात्विक प्रकृति है वह सबसे ज्यादा होगी या सबसे ज्यादा होगी या धात्विक प्रकृति सबसे ज्यादा होगी। और साथ ही साथ सीजियम की ये प्रॉपर्टी है कि वह विद्युत धनात्मकता भी जल्दी बनाएगा या विद्युत धनात्मकता। विद्युत धनात्मकता का अर्थ है कि कौन तत्व जल्दी से धनायन का निर्माण करेगा। तो विद्युत धनात्मकता हमें यह बतलाता है कि सीजियम ऐसा तत्व है जो जल्दी से अपने इलेक्ट्रॉन को त्याग कर देता है और बहुत ही जल्दी सीजियम प्लस का निर्माण करता है। रीजन है कि प्रोटॉन जो नाभिक में स्थित है यहाँ उसकी इलेक्ट्रॉन से दूरी बहुत ज्यादा है। तो वर्ग में जब हम ऊपर से नीचे की ओर आते हैं तो धात्विक प्रकृति बढ़ती है। तो यहाँ बात करते हैं कि lithium, sodium, potassium, beryllium, magnesium, calcium और यहाँ आपका आया बोरॉन, एल्यूमिनियम। तो हम यह बोल सकते हैं कि बोरॉन और एल्यूमिनियम में अधात्विक प्रकृति ज्यादा होगी। तो यहाँ पर हम देखते हैं बच्चों कि पोटेशियम जो ग्रुप वर्ग वन में है इसकी धात्विक प्रकृति सबसे ज्यादा होगी, फिर मैग्नीशियम और बोरॉन और एल्यूमिनियम के केस में एल्यूमिनियम की धात्विक प्रकृति ज्यादा होगी, क्योंकि जब हम वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर आते हैं तो धात्विक प्रकृति बढ़ती है और जब हम बाएं से दाएं की ओर जाते हैं तो अधात्विक प्रकृति बढ़ती है। तो यह बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है और ऑप्शन घ हमारा आंसर होगा। फिर बात करेंगे बोरॉन, कार्बन, नाइट्रोजन, फ्लोरीन और सिलिकॉन की। तो यहां देखिए लिथियम, बेरिलियम, बोरॉन, फिर आएगा आपका कार्बन, नाइट्रोजन, फ्लोरीन और सिलिकॉन। तो यहां पर हमें क्या समझ में आएगा कि फ्लोरीन यहां पे सबसे ज्यादा अधात्विक प्रकृति का है। उसके बाद कार्बन और बोरॉन और सिलिकॉन में हम देख, यहाँ पर अगर आप ऑप्शन को देखें बच्चों तो सीएनएफ वाला जो ऑप्शन आएगा यहाँ पर आपको अधातु की प्रकृति के बारे में पूछ रहा है, तो सबसे ज्यादा अधात्विक फ्लोरीन, फिर नाइट्रोजन, फिर कार्बन होगा। तो यहाँ पर अगर हम ऑप्शन की बात करें तो यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन ग और घ में यहाँ पे कंफ्यूजन हो सकता है, लेकिन हम जानते हैं कि बोरॉन और सिलिकॉन में धात्विक प्रकृति सबसे ज्यादा बोरॉन की होगी। तो यहाँ पे देखिए क्योंकि बोरॉन पहले आता है इसलिए इसकी धात्विक प्रकृति ज्यादा होगी। ऑप्शन ग हमारा यहाँ आंसर होगा। फिर आपसे पूछा जा रहा है कौन सा क्रम गलत है। तो देखिए नाइट्रोजन, फास्फोरस, आर्सेनिक, यहाँ पे नाइट्रोजन, फास्फोरस, आर्सेनिक, यहाँ पर हम अम्लीय की बात नहीं करेंगे क्योंकि हमने अभी अम्लीयता के बारे में उतना पढ़ा नहीं है। बात करेंगे प्रथम आईपी, तो हम जानते हैं कि बेरिलियम की प्रथम आईपी ज़्यादा होती है क्योंकि beryllium one S two, two S two होता है और one S two, two S two, two P one. इसका मतलब है कि इस इलेक्ट्रॉन को जो प्रथम आयोनाइजेशन पोटेंशियल है वो बोरॉन की कम होगी। रीजन ये है कि यहाँ पर टू पी वन इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन पूर्ण रूप से भरा हुआ है, तो यहाँ पे जो क्रम गलत है वह बेरिलियम यहाँ आगे होगी और बोरॉन पीछे। क्षारीय प्रकृति के बारे में समझते हैं तो हम जानते हैं कि अगर हम lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, तो यहाँ अधातु की प्रकृति ज्यादा होती है। अधातु की प्रकृति मतलब बच्चों अम्लीय प्रकृति। तो यहाँ पर ये चीज हमें समझ में आई, मतलब के टू ओ ज्यादा क्षारीय प्रकृति का होगा। फिर बात करेंगे लिथियम, सोडियम, पोटेशियम, रूबिडियम, तो नीचे की ओर धातु की प्रकृति बढ़ती है। धातु की प्रकृति मतलब क्षारीय प्रकृति बढ़ती है, मतलब पोटेशियम का ऑक्साइड ज्यादा क्षारीय होगा सोडियम के ऑक्साइड से। फिर यहाँ पे हम जानते हैं कि जैसे ही हम वर्ग में ऊपर से नीचे की ओर आते हैं तो आयनिक त्रिज्या भी बढ़ती है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो अभी हमने समझा और सीखा। अब देखते हैं बच्चों नेक्स्ट प्रश्न, यहाँ पे पूछा कौन क्लोरीन के साथ एक से अधिक यौगिक का निर्माण कर सकता है। तो जिंक के बारे में जानते हैं कि जिंक क्लोराइड बनता है, कैल्शियम क्लोराइड बनता है, KCl बनता है, लेकिन आयरन में हम जानते हैं कि FeCl2 और FeCl3 का निर्माण होता है। तो यहाँ पर ऑप्शन ए हमारा करेक्ट होगा। ये फ्लोर जो हमारा आयरन है या एक से ज्यादा क्लोरीन के साथ यौगिकों का निर्माण करता है, तो ऑप्शन ए हमारा यहाँ पर करेक्ट है। तो यहाँ पर अब नेक्स्ट प्रॉब्लम देखिए कि अनुचुंबकीय मतलब पैरामैग्नेटिक प्रॉपर्टी, पैरामैग्नेटिक प्रॉपर्टी मतलब किसके पास ऑड इलेक्ट्रॉन यानी विषम संख्या में इलेक्ट्रॉन होंगे, विषम संख्या में इलेक्ट्रॉन होंगे। तो यहाँ पर हम कैसे समझ सकते हैं, तो अगर हम कार्बन के बारे में देखें तो कार्बन डाइऑक्साइड CO2 का ये स्ट्रक्चर होता है। कार्बन के पास कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं है। अगर हम बात करें SiO2 की, तो यहाँ पर भी सिलिकॉन के साथ हम देखेंगे कि सिलिकॉन का ऑक्सीजन के साथ निर्माण होता है। यहाँ पर वह एक दो बहुत सारे ऑक्सीजन के साथ जुड़ा होता है। यह हम पढ़ेंगे बच्चों क्लास आपका इसी क्लास इलेवेंथ में आप जब पी ब्लॉक पढ़ेंगे तब हम वहां पर ये चीजें समझेंगे कि एसआई O2 किस प्रकार किया जाता है, तो ये चीज़ें हम वहाँ पे समझेंगे। लेकिन यहाँ पे देखिए कि सिलिकॉन के चारों जो इलेक्ट्रॉन हैं उन्होंने ऑक्सीजन के साथ बॉन्ड बनाया है, आबंध बनाया है। तो यहाँ पर सिलिकॉन ऑक्साइड का हम केस पढ़ेंगे। आपको ग्रुप 14, हम जब ग्रुप 14 यानी वर्ग 14 पढ़ेंगे तो वहां पर हम ग्रुप 14 में सिलिकॉन ऑक्साइड का जो एक्चुअल स्ट्रक्चर है वो पढ़ेंगे। बट यहाँ पे आप समझ लीजिए कि सिलिकॉन ऑक्साइड में कोई भी पैरामैग्नेटिक इलेक्ट्रॉन नहीं होता। बात करते हैं SO2 की, तो SO2 के केस में भी देखिए यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन होता है, यहाँ पर दो, फिर यहाँ दो, ऑक्सीजन के दो इलेक्ट्रॉन्स और सल्फर के पास और दो इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो मतलब यहां पर भी कोई पैरामैग्नेटिक नहीं है, यहां पर इलेक्ट्रॉन का युग्म है, यहां पर इलेक्ट्रॉन का युग्म है और इसे पैरामैग्नेटिक नहीं बोलते हैं। बात करते हैं क्लोरीन की, तो क्लोरीन में देखिए ClO2, तो हम जानते हैं कि क्लोरीन के पास सेवन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, सेवन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो देखिए चार इलेक्ट्रॉन तो इसने आबंध बनाने में उपयोग किया है, चार इलेक्ट्रॉन क्लोरीन के पास टोटल सेवन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं संयोजकता कोश में। संयोजकता कोश की बात करें तो इसके पास सात इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो चार का इसने उपयोग किया है, जबकि तीन इलेक्ट्रॉन इसके बचे रहेंगे, तो एक का तो युग्म बनेगा और एक इलेक्ट्रॉन यहां विषम संख्या, विषम संख्या में उपस्थित है, तो इसे ही हम पैरामैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिक कहते हैं। तो यहां पर जो हमारे क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन डी हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। तो बच्चों आपको ये लेक्चर कैसा लगा हमें ज़रूर बताइए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और बहुत सारे प्रॉब्लम को सॉल्व करिए, क्योंकि याद रखिए कि किसी भी एग्जाम की तैयारी तभी संभव हो पाती है जब आप बहुत सारे प्रॉब्लम्स को सॉल्व करते हैं। धन्यवाद। हमारे चैनल को सब्सक्राइब, अपने दोस्तों के साथ शेयर।